Welcome to BPSC maker. दोस्तों, आज है 28 जून 2021 और 28 जून 2021 से bihar current affairs और साथ ही राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं सहित करंट अफेयर्स के जितने भी प्रश्न बनेंगे वो सभी मैं आपको यहाँ पर इस वीडियो में बताऊंगा। ये वीडियो आपके लिए बीपीएससी सहित Bihar SSC, Bihar SI, ESI, CDPO, Bihar police और वो तमाम परीक्षाएं जो खास करके बिहार में आयोजित होती है, तो बिहार में आयोजित होने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। अगर आप घर बैठे इन सभी परीक्षाओं की तैयारी पर लगे हैं तो यहाँ से आप अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो यहाँ पर जनवरी से लेकर के अब तक करंट अफेयर्स के जितने वीडियो चैनल पे अपलोड हुए हैं सभी को मैंने प्लेलिस्ट में अरेंज किया है। आप वहां पर जाके एक एक करके सारे वीडियो को देख सकते हैं, क्योंकि ये वीडियो बीपीएससी सहित जितनी परीक्षाएं बिहार में आयोजित होती है सभी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से अति महत्वपूर्ण है। और यहाँ पे एक बात ध्यान रखिएगा, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई, ये पांचों माह के करंट अफेयर्स का पीडीएफ का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहां से इसका पीडीएफ को भी प्राप्त कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे आगे बढ़ते हैं और पिछले वीडियो में जो मैंने आपसे प्रश्न पूछा था वो प्रश्न था कि हाल ही में बिहार के मुख्य सचिव त्रिपुरारी शरण की सेवा में कितने माह का विस्तार किया गया है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर था ऑप्शन नंबर बी, यानी कि तीन माह का विस्तार किया गया है। सभी लोगों ने इस प्रश्न का सही आंसर किया और अधिकतर लोगों ने इसके बारे में डिटेल में लिखा है। तो जो भी प्रश्न आपसे पूछा जाता है उसके बारे में आप डिटेल में जरूर लिखा कीजिए, क्योंकि ऑलरेडी मैं आपको एक दिन पहले वो सारी चीजें बता दिया होता हूँ। ठीक है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं और देखेंगे जून माह से संबंधित प्रमुख दिवस व तिथियों को, क्योंकि यहाँ से आपके प्रश्न बनते हैं। तो एक जून को अंतर्राष्ट्रीय बाल रक्षा दिवस और विश्व दुग्ध दिवस मनाया गया। सभी लोग यहाँ पे मेरे साथ दोहराएंगे, वीडियो को स्किप मत कीजिए, क्योंकि आपका एक प्रश्न यहाँ चाहे वो थीम वाला हो या फिर दिवस वाला हो, वो निसंदेह आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है और पूछा जाता भी है। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो एक जून को अंतर्राष्ट्रीय बाल रक्षा दिवस और विश्व दुग्ध दिवस मनाया गया। और इस वर्ष का विश्व दुग्ध दिवस यानी कि वर्ल्ड मिल्क डे का जो थीम था ये था पर्यावरण, पोषण और सामाजिक आर्थिक सशक्तिकरण के साथ साथ डेयरी क्षेत्र में स्थिरता। उसके बाद है दो जून, दो जून को अंतर्राष्ट्रीय सेक्स वर्कर्स दिवस और तेलंगाना गठन दिवस मनाया गया। और उसके बाद है तीन जून, तीन जून को विश्व साइकिल दिवस, जिसका इस वर्ष का थीम था विशिष्टता, बहुमुखी प्रतिभा, साइकिल की लंबी उम्र और परिवहन के सरल, टिकाऊ और किफायती साधन। चार जून को आक्रमण के शिकार हुए मासूम बच्चों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। पांच जून को विश्व पर्यावरण दिवस, जिसका थीम है इस वर्ष का पारिस्थितिकी तंत्र की बहाली। छह जून को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति स्थापना दिवस। सात जून को विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस, जिसका इस वर्ष का थीम है safe food today for a healthy tomorrow. और है आठ जून, आठ जून को विश्व महासागर दिवस और इस वर्ष का दो हज़ार इक्कीस का थीम है विश्व महासागर दिवस का महासागर जीवन और कल्याण। उसके बाद है नौ जून, नौ जून को बलिदान दिवस, जो कि अमर शहीद बिरसा मुंडा की पुण्यतिथि के रूप में मनाया जाता है। दस जून को विश्व भूगर्भ जल दिवस और फिर अगला है ग्यारह जून, तो ग्यारह जून को सामाजिक न्याय सद्भावना दिवस मनाया गया, जो कि लालू प्रसाद यादव के जन्मदिन के अवसर पर, ये चौहत्तरवें जन्मदिन के अवसर पर ग्यारह जून दो हज़ार इक्कीस को सामाजिक न्याय सद्भावना दिवस के रूप में मनाया गया है। बारह जून को विश्व बाल श्रम निषेध दिवस और बारह और तेरह जून को जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ है ब्रिटेन में, तो ये आपको ध्यान रखना है। और इस वर्ष का जी सेवन शिखर सम्मेलन का जो उद्देश्य मतलब कि थीम था ये था टिकाऊ सामाजिक और औद्योगिक बहाली, ये आपको ध्यान रखना है। तेरह जून को अंतर्राष्ट्रीय रक्तहीनता जागरूकता दिवस और इसका जो थीम है hashtag strength beyond all odds, ये इसका थीम है। और चौदह जून को विश्व रक्तदाता दिवस और इस वर्ष का दो हज़ार इक्कीस का थीम है, थीम है give blood and keep the world beating, ये इस वर्ष का थीम है।
उसके बाद पंद्रह जून। पंद्रह जून को विश्व पवन दिवस और विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार रोकथाम जागरूकता दिवस। सोलह जून को अफ्रीकी शिशु दिवस, सत्रह जून को विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस। और फिर यहाँ पे आ गए हैं अट्ठारह जून। अट्ठारह जून को गोवा क्रांति दिवस और अंतर्राष्ट्रीय पिकनिक दिवस। उन्नीस जून को विश्व सौहार्द दिवस, बीस जून को विश्व शरणार्थी दिवस और बीस जून को विश्व पिता दिवस भी मनाया जाता है। और बीस जून को जो विश्व पिता दिवस मनाया गया दो हज़ार इक्कीस में, इस वर्ष का इसका थीम था दुनिया भर में माता पिता की सराहना। और 21 जून को विश्व योग दिवस मनाया गया, जिसकी शुरुआत जो हुई थी इक्कीस जून 2015 को हुई थी। और इस वर्ष का विश्व योग दिवस का थीम है योग फॉर वेलनेस, यानी कि स्वास्थ्य के लिए योग। और अगला एक और थीम है जो कि है be with yoga, be be at home, यानी कि योग के साथ रहें और घर पर रहें। ये इसका थीम है दो हज़ार इक्कीस का। ये दोनों को आपको यहाँ से याद रखना है। और इक्कीस जून को ही विश्व संगीत दिवस भी मनाया जाता है। तो विश्व संगीत दिवस दो हज़ार इक्कीस का थीम है चौराहे पर संगीत, ये भी बात आप ध्यान रखें। उसके बाद तेईस जून, तेईस जून को संयुक्त राष्ट्र सार्वजनिक सेवा दिवस और अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस मनाया गया। चौबीस जून को वीरांगना रानी दुर्गावती बलिदान दिवस, पच्चीस जून को अंतर्राष्ट्रीय नाविक दिवस। उसके बाद यहाँ पे है छब्बीस जून, तो छब्बीस जून को मादक पदार्थों का सेवन और अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। और इस वर्ष का इसका थीम है दो हज़ार इक्कीस का share facts on drugs and save lives, ये इसका थीम है दो हज़ार इक्कीस का। और है सत्ताईस जून, सत्ताईस जून को विश्व मधुमेह जागृति दिवस और आज है अट्ठाईस जून, अट्ठाईस जून को विश्व गरीब दिवस। तो इतनी सारी चीजें यहाँ से आपको याद रखना है। जैसे जैसे ये डेट आगे बढ़ेगा वैसे वैसे चीजों को यहाँ पर मैं अपडेट करता चलूंगा, क्योंकि ये सेक्शन जो है ये आपके एग्जाम में एक प्रश्न का आंसर आपको यहाँ से मतलब कि दिला सकता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अब यहाँ पे हम आगे बढ़ेंगे और चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। एक एक करके मैं आपको सारे प्रश्न बताऊंगा और इनसे रिलेटेड जितने भी महत्वपूर्ण फैक्ट्स होंगे वो सारे यहाँ पर मैं डिस्कस करूंगा। तो आपको इस पूरे वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना है और वीडियो के अंत में जो प्रश्न आपसे पूछा जाएगा उसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है कि हाल ही में स्मार्ट सिटी पुरस्कार 2020 की घोषणा किया गया, पुरस्कारों की इस सूची में बिहार के कितने स्मार्ट शहर शामिल हैं? तो बिहार के एक भी स्मार्ट शहर इसमें शामिल नहीं है। तो हमारा जो राइट आंसर होगा ये होगा ऑप्शन नंबर ई, इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखना आपको इस सूची में बिहार के एक भी मतलब स्मार्ट शहर शामिल नहीं है। अब यहाँ पर इसके बारे में बहुत सारे तथ्य हैं जिसको जान लेना अति आवश्यक है, यहाँ से आपके प्रश्न बनेंगे। तो यहाँ पर हम एक एक करके जानेंगे, लेकिन उससे पहले यहाँ पे शॉर्ट डिस्क्रिप्शन है उसे देख लेते हैं। तो हाल ही में आवास एवं शहरी मंत्रालय द्वारा जारी स्मार्ट सिटी प्रतियोगिता 2020 में इंदौर जो कि मध्य प्रदेश का शहर है और सूरत जो कि गुजरात का शहर है, तो ये दोनों शहरों ने देश में पहला स्थान हासिल किया है। ठीक है, आपको ध्यान रखना है कि 2020 का जो मतलब कि स्मार्ट सिटी प्रतियोगिता था जिसका अभी मतलब हाल ही में ये जारी किया गया, इसमें दो शहर जो कि मतलब कि मध्य प्रदेश का इंदौर, वहीं पे गुजरात का सूरत, ये दोनों शीर्ष पर हैं, ये आपको ध्यान रखना है। जबकि राज्य श्रेणी में पहले स्थान पर उत्तर प्रदेश और उसके बाद दूसरे और तीसरे स्थान पर क्रमशः मध्य प्रदेश और तमिलनाडु शामिल है। यहाँ पर आप एक ध्यान रखिएगा, ये जो प्रश्न यहाँ पे है, यहाँ पर इस बारे में लिखा गया है, यहाँ पे शहर की बात किया जा रहा है। अगर शहर की बात आपसे प्रश्न पूछा जाए तो आपका जो राइट आंसर होगा ये होगा इंदौर और सूरत। अगर वहीं पर राज्य की बात किया जाए तो राज्य श्रेणी में उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है और दूसरे और तीसरे स्थान पर क्रमशः मध्य प्रदेश और तमिलनाडु है। और वहीं पर केंद्र शासित प्रदेश श्रेणी की अगर बात किया जाए तो चंडीगढ़ शीर्ष पर होगा इस सूची में। तो इतनी सारी जानकारी यहाँ से आप याद रखिए। और यहाँ पर हम आपको ले चलते हैं आगे और कुछ महत्वपूर्ण चीजें हैं जो कि मैंने स्मार्ट शहर के बारे में, जो मतलब स्मार्ट सिटी मिशन है इसके बारे में बहुत सारी चीजों को यहाँ पर एकत्रित किया है।
तो यहाँ पर हम बात करें पहले पॉइंट की, तो पहला पॉइंट है कि हाल ही में आवास और शहरी मंत्रालय द्वारा जारी स्मार्ट सिटी प्रतियोगिता 2020 में इंदौर मध्य प्रदेश और सूरत गुजरात शहर ने देश में पहला स्थान हासिल किया। ये पॉइंट मैं आपको बता चुका हूँ और ये वाला भी बता चुका हूँ। तो देश में राज्य श्रेणी में पहले स्थान पर है उत्तर प्रदेश और दूसरे स्थान पर मध्य प्रदेश और तृतीय स्थान पर है तमिलनाडु। और वहीं पर केंद्र शासित प्रदेश श्रेणी की बात किया जाए तो चंडीगढ़ इसमें शीर्ष स्थान पर है। और यहाँ पे स्मार्ट सिटी मिशन के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन लिखी गई, उसे एक एक करके देखते हैं। तो 25 जून 2015 को स्मार्ट सिटी मिशन की शुरुआत हुई थी और जिसके तहत 100 शहर चुने गए थे, यानी कि पूरे भारत से 100 शहरों को चुना गया था ये स्मार्ट सिटी निर्माण के लिए, जिसमें कि बिहार के चार शहर शामिल थे। ये चार शहरों में पटना, मुजफ्फरपुर, बिहार शरीफ और भागलपुर का चयन किया गया था स्मार्ट सिटी निर्माण के लिए। ये आपको ध्यान रखना है। और इस वर्ष 2020 का जो रिपोर्ट जारी किया गया, ये स्मार्ट सिटी प्रतियोगिता 2020 का जो रिपोर्ट जारी किया, इसमें विजेताओं की लिस्ट में बिहार का कोई भी शहर शामिल नहीं किया गया है। ये आप ध्यान रखिएगा, यहाँ से आपके प्रश्न बन सकते हैं। अब यहाँ पर ये जो हो गया बात हो गया शहर के बारे में और राज्य श्रेणी के बारे में। अब यहाँ पे कुछ प्रमुख श्रेणियों में जो अवार्ड दिया गया प्रमुख शहरों को, उसके बारे में आप जानते हैं। तो स्मार्ट सिटी लीडरशिप का जो मतलब कि इस श्रेणी में अवार्ड दिया गया, ये अहमदाबाद गुजरात और वाराणसी उत्तर प्रदेश और रांची झारखंड, ये मतलब कि अहमदाबाद, वाराणसी और रांची को मतलब ये अवार्ड दिया गया स्मार्ट सिटीज लीडरशिप का अवार्ड। और वहीं पे इसके अंतर्गत यहाँ पर सामाजिक रूप से स्मार्ट अगर श्रेणी की बात किया जाए तो भुवनेश्वर को इसका मतलब कि सम्मान दिया गया। और डिजिटल लाइब्रेरी सॉल्यूशन की अगर बात किया जाए तो इस क्षेत्र में तुमकुरु कर्नाटक का एक शहर है, उसको मतलब यहाँ पे मतलब इसमें मतलब सम्मानित किया गया। और उसके बाद शासन श्रेणी की अगर बात किया जाए तो बड़ोदरा इसमें अव्वल रहा। और शहरी प्रशासन पर्यावरण की बात किया जाए तो इसमें भोपाल जो कि मध्य प्रदेश की राजधानी है और इसके अलावा तमिलनाडु की राजधानी जो चेन्नई है, दोनों इसमें मतलब अव्वल रहा। और वहीं पे उसके बाद नगरपालिका स्कूलों के लिए मतलब कि स्वास्थ्य बेंचमार्क की बात किया जाए तो इसमें तिरुपति शहर मतलब शीर्ष पर रहा। तो ये सारी जानकारी यहाँ से आप याद रखिएगा। और वहीं पे इस सूची के अंतर्गत हम 2019 की बात करें तो स्मार्ट सिटी मिशन 2019 का जो रिपोर्ट जारी हुआ था उसमें सूरत जो था ये विजेता था, ये शीर्ष स्थान पर था। तो इतनी सारे प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, यहाँ से आपके प्रश्न बन सकते हैं। तो ये सारे को आप चाहें तो यहाँ से स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, अन्यथा आप हमारे पेड ग्रुप को ज्वाइन करके इसका मतलब पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। ये ध्यान रखिएगा, ये सारे फैक्ट आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से अति महत्वपूर्ण है। आप अगर घर बैठे बिहार में आयोजित होने वाले किसी भी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी में लगे हैं तो यहाँ से इस चैनल के माध्यम से आप अपनी करंट अफेयर्स की तैयारी को बेहतर कर सकते हैं और भी अच्छे तरीके से तैयारी करने के लिए हमारे पेड ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, आपको बहुत सारी चीजें यहाँ पर अवेलेबल कराई जाती है। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। आप चाहे कहीं भी क्लास करते हैं लेकिन करंट अफेयर्स यहाँ से पढ़िए, मेरा आपसे वादा है आपकी तैयारी एकदम से बहुत अच्छी तरह हो जाएगी। करंट अफेयर्स और टेस्ट सीरीज, इस पर मेरा पूरा मतलब जोर रहता है कि मैं आपको मतलब अच्छी से अच्छी चीजें प्रोवाइड करूँ। आप हमारे टेस्ट सीरीज को भी देख सकते हैं, डेमो पीडीएफ मंगाइए, देखिए, उसके बाद आप निर्धारित कीजिएगा आपको ज्वाइन करना या फिर नहीं। चलिए उसके बाद यहाँ पे बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न पे। हमारा दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने बिहार के किस जिले में कार्गो टर्मिनल के निर्माण की स्वीकृति दे दी है? तो देखिए, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने बिहार के गया जिले में कार्गो टर्मिनल के निर्माण की स्वीकृति दी है। अभी हाल ही का ये घटना, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा।
अब यहाँ पर आपको इसके बारे में बता दूं कि हाल ही में बिहार के गया एयरपोर्ट पर कार्गो टर्मिनल के निर्माण के प्रोजेक्ट को एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने स्वीकृति दे दी है। आप ये ध्यान रखिएगा। और इस प्रोजेक्ट को पूरा होने के बाद गया आयात और निर्यात का हब बन जाएगा, यानी कि बिहार के लिए बहुत ही बड़ी उपलब्धि होगी। और ये गया जो है इंटरनेशनल लेवल पे ये मतलब कि आयात और निर्यात का हब बन जाएगा और जिसका जो सीधा लाभ होगा वो स्थानीय व्यवसायियों और किसानों को मिलेगा। तो ये आपको ध्यान रखना, अभी हाल ही में एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा ये स्वीकृति दिया गया है गया में मतलब कि कार्गो टर्मिनल के निर्माण की। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और इसका जो निर्माण होगा ये गया एयरपोर्ट पे होगा। तो इतनी सारी जानकारी यहाँ से आप याद रखिए। उसके बाद यहाँ पे हम बढ़ेंगे अगले प्रश्न पे। हमारा तीसरा प्रश्न होगा, हाल ही में बिहार सरकार के द्वारा किए गए घोषणा के अनुसार बिहार में कितने ड्राइविंग स्कूल खोले जाएंगे? ये भी प्रश्न बहुत ही अच्छा प्रश्न है और इस प्रश्न का सही आंसर होगा छिहत्तर, यानी कि सेवेंटी सिक्स स्कूल यहाँ पे ड्राइविंग स्कूल खोले जाएंगे। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अब यहाँ पर आपको इसके बारे में बता दूं कि बिहार सरकार की हाल ही के घोषणा के अनुसार बिहार के सभी अड़तीसों जिलों में छिहत्तर ड्राइविंग स्कूल खोले जाएंगे और इसको लेकर हाल ही में परिवहन विभाग ने मतलब परिवहन विभाग के द्वारा मतलब दिशा निर्देश भी जारी किया जा चुका है, ये आपको ध्यान रखना। और यहाँ पे आगे जो लिखा गया है ये मतलब क्यों किया जा रहा है इसके बारे में यहाँ पे लिखा गया है। तो बिहार में सड़क दुर्घटनाओं में कमी लाने और नौसिखिया वाहन चालकों को कुशल प्रशिक्षण देने के उद्देश्य से राज्य सरकार ने यह फैसला किया है। देखिए आए दिन मतलब कि रोड पे जो जिस तरह की दुर्घटनाएं वगैरह होती है कि बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जिसको ड्राइविंग नहीं आता है, देखिए वो तो गिरते ही सामने वाले को भी लेके गिर जाते हैं। तो इसी को ध्यान में रखते हुए मतलब कि बिहार सरकार के द्वारा यह फैसला लिया गया है कि मतलब कि सभी जिले में मतलब कि मिलाकर अड़तीस जिलों को मिलाकर के छिहत्तर ड्राइविंग स्कूल खोले जाएंगे। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ से ये सारी चीज़ आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। चलिए उसके बाद यहाँ पे बात आई है बिहार की। तो बिहार के बारे में कुछ प्रमुख जानकारी है उसे एक बार पुनः देख लेते हैं, यहाँ से आपका रिवाइज हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये मैप में बिहार की स्थिति है और बिहार की चौहद्दी ये अति महत्वपूर्ण है, आपसे किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। बिहार की चौहद्दी उत्तर में नेपाल, दक्षिण में झारखंड, पूर्व में पश्चिम बंगाल तथा पश्चिम में उत्तर प्रदेश है। बिहार के उत्तर में जो नेपाल है ये एकमात्र मतलब देश है जो कि मतलब बिहार के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करती है। वहीं पे बिहार के राज्य की राज्य के साथ जो सीमा साझा होती है, तीन राज्यों के साथ इसकी सीमा साझा होती है, जो कि मतलब झारखंड, पश्चिम बंगाल और उत्तर प्रदेश, ये आपको ध्यान रखना है। और आप सभी जानते हैं बिहार का राजधानी है पटना और वर्तमान में राज्यपाल है फागू चौहान, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, राजकीय पक्षी है गौरैया। अभी हाल ही में बीस मार्च को विश्व गौरैया दिवस मनाया गया जिसका थीम था I love sparrow, ये भी बात आपको ध्यान रखना है। राजकीय पशु है बैल, राजकीय वृक्ष पीपल, राजकीय फूल है गेंदा। बिहार का जनसंख्या घनत्व है ग्यारह सौ छह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर और क्षेत्रफल की अगर बात किया जाए तो चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर बिहार का क्षेत्रफल है। प्रथम राजभाषा हिंदी तथा द्वितीय राजभाषा उर्दू। बिहार की लंबाई तीन सौ पैंतालीस किलोमीटर तथा चौड़ाई चार सौ तिरासी किलोमीटर है। और यहाँ पे विधान परिषद की सीटों की बात करें तो पचहत्तर सीटें हैं और विधानसभा की दो सौ तैंतालीस सीटें, राज्यसभा की सोलह तथा लोकसभा की चालीस सीटें हैं। यहाँ की प्रमुख लोक नृत्य जाट, जाटिन, कजारी, पनवरिया और विदेशिया बिहार की प्रमुख लोक नृत्य है। और जो आप इस इमेज में देख रहे हैं दो स्वास्तिक के बीच में बौद्ध वृक्ष, ये बिहार का राजकीय चिन्ह है। तो इतनी सारी जानकारी यहाँ से आपको याद रखना। अब यहाँ पर मैं आपको एक जानकारी ये भी दे दूं कि जिस वक्त बिहार का बंटवारा हुआ था झारखंड का बिहार से, जो पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी को हुआ था, ये ध्यान रखिएगा, पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी को झारखंड बिहार से अलग हुआ था। तो उस समय जब अलग हुआ था तो संपूर्ण भूभाग का छियालीस प्रतिशत भूभाग को लेकर के यानी छियालीस प्रतिशत क्षेत्रफल को लेकर के झारखंड राज्य का निर्माण हुआ था।
और झारखंड के पहले जो मुख्यमंत्री थे ये थे बाबूलाल मरांडी। तो इतनी सारी जानकारी झारखंड से भी बात आप याद रखिए। चलिए अब यहाँ पे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। हमारा अगला प्रश्न है, चौथा प्रश्न है। यह प्रश्न है कि हाल ही में इट्स अ वंडरफुल लाइफ नामक एक नई पुस्तक का विमोचन किया गया है, इसके लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक है रस्किन बॉन्ड, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अब यहाँ पर आपको इसके बारे में डिटेल बता दूं कि हाल ही में भारतीय ब्रिटिश लेखक रस्किन बॉन्ड द्वारा लिखित पुस्तक इट्स अ वंडरफुल लाइफ का मतलब विमोचन किया गया है और यह पुस्तक एलएफ बुक कंपनी द्वारा प्रकाशित किया गया है। ये आपको ध्यान रखना, यहाँ पर जो आप इस इमेज में देख रहे हैं यही वो पुस्तक है जिसके लेखक है भारतीय मूल के ब्रिटिश लेखक रस्किन बॉन्ड और इस पुस्तक को जो प्रकाशित किया गया है एलएफ बुक कंपनी द्वारा प्रकाशित किया गया है। अब यहाँ पर रस्किन बॉन्ड के बारे में लिखा गया है कि वर्ष 1934 में हिमाचल प्रदेश में जन्मे रस्किन बॉन्ड को भारत सरकार ने उन्नीस सौ बानवे में साहित्य अकादमी, उन्नीस सौ निन्यानवे में पद्म, पद्मश्री, उन्नीस सौ चौदह में पद्म विभूषण से सम्मानित किया था। इनकी पहली रचना जो थी ये थी the room on the roof, जो इन्होंने सत्रह वर्ष की आयु में लिखा था। तो ये सारी जानकारी यहाँ से आप याद रखेंगे। यहाँ पर देखिए जो भी मतलब बुक, जो इंपॉर्टेंट बुक होते हैं वो भी मतलब बीपीएससी एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, तो उनसे रिगार्डिंग जो उनके लेखक हैं उनको क्या क्या उपलब्धियां मिली है तो वहां से भी प्रश्न आपके बन सकते हैं। तो ये सारी जानकारी आप याद रखिएगा, ठीक है। एक प्रश्न कुछ दिन पहले मतलब जो छियासठवीं बीपीएससी प्री एग्जाम आयोजित हुआ था वहां पर रामविलास पासवान से संबंधित प्रश्न था। वो प्रश्न था कि रामविलास पासवान ने मतलब कि किस पार्टी, सबसे पहले किस पार्टी का हिस्सा थे वो, इस तरह का प्रश्न था। कोई अंदाजा भी नहीं लगा सकता था कि इस, इस तरह का प्रश्न एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो किसी भी प्रश्न को आप छोटा मत समझिए, कहीं से भी आपका प्रश्न पूछा जा सकता है। प्री एग्जाम, खास करके बीपीएससी प्री एग्जाम की बात करें तो इसका अंदाजा लगाना मुश्किल है कि कहां से आपका प्रश्न पूछा जाएगा। तो इसीलिए सभी को सम्मिलित रूप से पढ़िए, जो भी टर्म्स आपके सामने आते हैं वो सारी चीज़ों को, उनसे रिलेटेड जितने भी फैक्ट्स होते हैं वो सारी चीज़ों को आप जरूर पढ़िए। मेरा एकदम से प्रयास रहता है कि वो सारी चीज़ें मैं आपके सामने रखूँ जिससे आपकी तैयारी बेहतर हो सके। तो ये सारी चीज़ों को यहाँ से आप याद रखिए, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब बढ़ते हैं यहाँ पर अगले प्रश्न पे। हमारा पांचवा प्रश्न है कि हाल ही में 26 जून 2021 को share facts on drugs save lives, share facts on drugs save lives विषय यानी कि थीम के साथ कौन सा दिवस मनाया गया है? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा ये होगा अंतर्राष्ट्रीय नशा निरोधक दिवस। इसके बारे में ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। यहाँ पर आपको इसके बारे में अब बता दूं कि हाल ही में नशीली दवाओं के दुरुपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ 26 जून 2021 को अंतर्राष्ट्रीय नशा निरोधक दिवस मनाया गया। और इस वर्ष यानी कि इस साल 2021 का जो विषय है यानी कि थीम जो है ये share facts on drugs save life इस वर्ष का इसका थीम है, ये आप ध्यान रखेंगे। और यहाँ पे आगे कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लिखी गई है कि नशीली दवाओं का उपयोग, नशीली दवाओं का दुरुपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ 7 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तासी को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 26 जून को अंतर्राष्ट्रीय नशा निरोधक दिवस के रूप में मनाने का फैसला किया था। यानी कि तभी से उन्नीस सौ सतासी से 26 जून को मतलब कि प्रति वर्ष ये अंतर्राष्ट्रीय नशा निरोधक दिवस मनाया जाता है। तो यहाँ पर आपके लिए ये इंपॉर्टेंट है कि इस वर्ष का इसका थीम क्या है। इस वर्ष का इसका थीम है share facts on drugs and save lives, ये आप ध्यान रखिएगा। अब हम यहाँ पे बढ़ेंगे अगले प्रश्न पे। हमारा छठा प्रश्न है कि हाल ही में किस बैंक ने स्वास्थ्य सेवा क्षेत्र को बेहतर सहायता प्रदान करने के लिए Arogyam health care business loan launch किया है? किस बैंक के द्वारा यह अभी सेवा लॉन्च किया गया है?
तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा भारतीय स्टेट बैंक, यानी कि State Bank of India. Option number A यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अब यहाँ पर आपको इसके बारे में बता दूं कि हाल ही में भारतीय स्टेट बैंक ने कोरोना महामारी के दौरान स्वास्थ्य सेवा क्षेत्र को बेहतर सहायता प्रदान करने के लिए Arogyam health care business launch किया है। यह ध्यान रखिएगा, इस मतलब सिस्टम का जो लॉन्च किया गया, लॉन्च सिस्टम जो है, इसका नाम है Arogyam health care business loan. ये ध्यान रखना आपको, इसका जो मतलब लॉन्च जो भी किया गया ये एसबीआई के द्वारा लॉन्च किया गया है। अब यहाँ इसका उद्देश्य क्या है, तो इसके तहत स्वास्थ्य आपूर्ति में लगे अस्पताल, nursing home, diagnostic centre, pathology lab आदि ऋण का लाभ उठा सकते हैं। तो ये इसका उद्देश्य है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना, ये अभी हाल ही में भारतीय स्टेट बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया है। चलिए अब यहाँ पे हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। हमारा सातवां प्रश्न है कि हाल ही में वित्तीय कार्रवाई कार्यबल यानी कि financial action task force FATF ने किस देश को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा है? तो देखिए इस प्रश्न का जो सही आंसर होगा ये होगा पाकिस्तान, यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न का सही आंसर होगा। ये प्रश्न अच्छा प्रश्न है और ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसके बारे में कुछ इंफॉर्मेशन है जो कि आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, उसको यहाँ पे मैंने ऐड किया है। तो हाल ही में वैश्विक संस्था वित्तीय कार्रवाई कार्यबल यानी कि financial action task force FATF ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा है, ये आपको ध्यान रखना है। और पिछले तीन वर्ष यानी कि तीन वर्ष पहले जून 2018 में पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखा गया था और तभी से पाकिस्तान इस सूची में है। तो ये आपको ध्यान रखना, ये पिछले तीन वर्षों से इस सूची में बरकरार रखा गया है। अब यहाँ पर आगे देखिए, इस पॉइंट में एफएटीएफ के बारे में कुछ जानकारी लिखी गई है, यहाँ से आपको याद रखना है ये सारी चीजों को। तो वित्तीय कार्रवाई कार्यबल यानी कि एफएटीएफ की स्थापना काले धन को वैध बनाने को रोकने से संबंधित नीतियां बनाने के लिए सन उन्नीस सौ नवासी में स्थापित किया गया था और इसका मुख्यालय पेरिस में है। ये आपको ध्यान रखना, इसका उद्देश्य क्या था इसका स्थापना के पीछे। इसका स्थापना से पीछे इसका उद्देश्य यह था, यह था कि काले धन को वैध बनाने से रोकने के लिए मतलब कि संबंधित नीतियां बनाने के उद्देश्य से मतलब इसे स्थापित किया गया था उन्नीस सौ नवासी में। तो ये सारी चीजें यहाँ से आप याद रखिए, ये प्री ही नहीं बल्कि आपके मेन्स एग्जाम में भी आपकी मदद करेगा। तो इतनी सारी जानकारी यहां से आपको याद रखना है इस प्रश्न से। और फिर यहाँ पे अगला प्रश्न है, आठवां प्रश्न है कि हाल ही में डीआरडीओ ने स्वदेशी रूप से विकसित पिनाका रॉकेट के नए संस्करण का सफल परीक्षण कहां से किया है? तो पिनाका रॉकेट के मतलब कि रॉकेट का सफल परीक्षण जो किया है ये उड़ीसा से किया गया है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अब यहाँ पर आपको इसके बारे में बता दूं कि हाल ही में रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ ने स्वदेश विकसित पिनाका रॉकेट के नए संस्करण का सफल परीक्षण उड़ीसा के चांदीपुर रेंज से किया है। इसको आपको याद रखना है, जिसमें कि अलग अलग लक्ष्यों पर निशाना साधने के लिए पच्चीस पिनाका रॉकेट दागे गए और ये सभी लक्ष्य पर सटीक और सफल था, ये आपको ध्यान रखना है। और इस पिनाका रॉकेट के नए संस्करण से पैंतालीस किलोमीटर दूर तक के लक्ष्यों को निशाना बनाया जा सकता है। तो इतनी सारी, सारी जानकारी यहाँ से आपको याद रखना है। और यहाँ पे बात है डीआरडीओ की, तो डीआरडीओ की स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में किया गया था और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। तो इतनी सारी जानकारी यहाँ से आपको इस प्रश्न से मिलता है। अब यहाँ पे बात आई है उड़ीसा की, तो उड़ीसा से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन है उसे देख लेते हैं। यहाँ पर आप मैप में देख सकते हैं ये उड़ीसा है और उड़ीसा भारत के पूर्वी तट पर स्थित एक राज्य है और उड़ीसा उत्तर में झारखंड, उत्तर पूर्व में पश्चिम बंगाल, दक्षिण में आंध्र प्रदेश और पश्चिम में छत्तीसगढ़ से घिरा हुआ है तथा पूर्व में बंगाल की खाड़ी है, ये याद रखिएगा। और यह उसी प्राचीन राष्ट्र कलिंग की कलिंग का आधुनिक नाम है जिस पर दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में मौर्य सम्राट अशोक ने आक्रमण किया था। ये आपको ध्यान रखना। और इसी युद्ध में हुए भयानक रक्तपात से व्यतीत होकर अंततः बौद्ध धर्म का स्वीकार किया था, अंगीकार किया था। मतलब कि ईसा पूर्व दो सौ इकसठ ईसा पूर्व जो कलिंग युद्ध हुआ था यहीं पे हुआ था और इसी युद्ध में मतलब भयंकर रक्तपात को देखते हुए अशोक का हृदय परिवर्तित हुआ था और उन्होंने युद्ध की नीति को त्याग करके धम्म की नीति को अपनाया था। और इसी दौरान उन्होंने अपने पुत्र और पुत्री को, पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा को उन्होंने श्रीलंका मतलब कि बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए भेजा था। ठीक है, ये सारी जानकारी आपको प्राचीन इतिहास में देखने को मिलता है और यहाँ से प्रश्न आपके प्री एग्जाम में बनते हैं, तो ये सारे फैक्ट भी आप याद रखिए। और यहाँ पे अगला पॉइंट है कि आधुनिक ओडिशा राज्य की स्थापना 1 अप्रैल 1936 को भारत के एक राज्य के रूप में हुई थी और क्षेत्रफल के अनुसार ओडिशा भारत का नौवां और जनसंख्या के हिसाब से ग्यारहवां सबसे बड़ा राज्य है। और उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर, जो कि राज्य का सबसे बड़ा शहर है। और वर्तमान में उड़ीसा के राज्यपाल हैं गणेशी लाल और मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक। तो ये सारी जानकारी यहाँ से आपको याद रखना है। अब यहाँ पर हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। हमारा नौवां प्रश्न है कि हाल ही में किसके द्वारा कोविड 19 के लिए आईआईटी दिल्ली द्वारा विकसित रैपिड एंटीजन जांच किट लॉन्च किया गया है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा संजय धोत्रे के द्वारा भी हाल ही में यह रैपिड एंटीजन जांच किट को लॉन्च किया गया है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा संजय धोत्रे। अब यहाँ पर आपको इसके बारे में विस्तार पूर्वक बता दूं कि शिक्षा राज्य मंत्री श्री संजय धोत्रे के द्वारा कोविड 19 के लिए हाल ही में आईआईटी दिल्ली द्वारा विकसित रैपिड एंटीजन जांच किट लॉन्च किया गया है। आप यहाँ पर इस इमेज में देख सकते हैं, सारी जानकारी यहाँ पर लिखा गया है। और इसे सेंटर फॉर बायोमेडिकल इंजीनियरिंग के प्रोफेसर डॉक्टर हरपाल सिंह के नेतृत्व में शोधकर्ताओं द्वारा विकसित किया गया था। मतलब ये जो एंटीजन किट है ये मतलब कि सेंटर फॉर बायोमेडिकल इंजीनियरिंग के प्रोफेसर डॉक्टर हरपाल सिंह के नेतृत्व में शोधकर्ताओं द्वारा ये विकसित किया गया था। तो ये सारी जानकारी यहाँ से आप याद रखिए। अब हम यहाँ पे बढ़ेंगे अगले प्रश्न पे। हमारा दसवां प्रश्न है कि हाल ही में यूएनओडीसी द्वारा एक रिपोर्ट के अनुसार 2020 में पूरे विश्व में कितने लोगों ने ड्रग्स का इस्तेमाल किया था। इस रिपोर्ट के अनुसार 2020 में पूरे विश्व में कितने लोगों ने मतलब कि ड्रग्स का इस्तेमाल किया था। तो देखिए इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा ये होगा 275 मिलियन। ये आंकड़े जो है ये सरकारी आंकड़े हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अब यहाँ पर आपको इस बारे में बता दूं कि हाल ही में United Nation Office on Drugs and Crimes यानी कि यूएनओडीसी के द्वारा वर्ल्ड ड्रग्स रिपोर्ट 2020 जारी किया गया है। और इस रिपोर्ट के अनुसार पिछले वर्ष 2020 में पूरे विश्व में 275 मिलियन लोगों ने ड्रग्स का इस्तेमाल किया है। यह आपको ध्यान रखना है, जिसमें कि इस रिपोर्ट के अनुसार 36 मिलियन लोग इसके सेवन से होने वाले संबंधित बीमारियों से ग्रसित हैं। तो ये भी बात आपको ध्यान रखना, यहाँ से भी आपके प्रश्न बन सकते हैं। ठीक है, तो इस रिपोर्ट में कहा गया कि 275 मिलियन लोग मतलब ड्रग्स का इस्तेमाल किए हैं, जिसमें कि 36 मिलियन लोग पूरे विश्व में ड्रग्स के इस्तेमाल से होने वाले जो बीमारियां हैं यानी कि होने वाले जो विकार हैं उससे संबंधित हैं। तो ये सारी जुड़ी जानकारी यहाँ से आप याद रखिए। उसके बाद यहाँ पे चलते हैं अगले प्रश्न पे। हमारा अगला प्रश्न है हाल ही में कहाँ पर लोकतंत्र समर्थक अखबार जिसका नाम है एप्पल डेली, तो इसका प्रकाशन को बंद किया गया है, कहाँ पर? तो इसका जो प्रकाशन हो रहा था हांगकांग में, यहाँ पर यह बंद किया गया है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अब यहाँ पर आपको इसके बारे में विस्तार पूर्वक बता दूं कि हाल ही में हांगकांग की लो, लोकतंत्र समर्थक अखबार जिसका नाम है डेली मतलब कि एप्पल डेली, तो इसके प्रकाशन को भी हाल ही में बैन किया गया है। अब यहाँ पे दरअसल क्या है, दरअसल यह अखबार पिछले कई वर्षों से चीनी सरकार की आंखों में चुभ रहा था, जिसके बाद चीन सरकार ने इसके मालिक पर एक झूठे आरोप लगाकर गिरफ्तार कर उसकी जो तेईस लाख करोड़ की मतलब तेईस लाख डॉलर की जो संपत्ति थी उस प्रेस की, उसको जब्त करके इस पर बैन लगा दिया है। और यहाँ पे अगला पॉइंट लिखा गया है कि एक रिपोर्ट के अनुसार हर दिन इस अखबार की अस्सी हज़ार प्रतियां बिकती थी, लेकिन 24 जून को आखिरी दिन प्रकाशित अखबार की 10 लाख प्रतियां बिकी है। ये आप ध्यान रखिएगा, ये अखबार को 24 जून 2021 को बैन लगाया गया और तभी से मतलब ये अंतिम प्रकाशन जो हुआ था ये 24 जून को हुआ था। अमूमन देखा जाता था कि अस्सी हज़ार प्रतियां इसकी मतलब बिकती थी, लेकिन उस दिन बैन जो जिस दिन हुई उस दिन अस्सी लाख प्रतियां, मतलब अस्सी लाख नहीं बल्कि दस लाख प्रतियां इसकी बिकी। तो ये आपको ध्यान रखना, ये हांगकांग की ये मतलब कि लोकतंत्र समर्थक अखबार थी, न्यूज़पेपर थी एप्पल डेली, इसका मतलब प्रकाशन को भी बंद किया गया है चीन सरकार के द्वारा। तो ये सारी जानकारी यहाँ से आप याद रखिए। उसके बाद यहाँ पे चलते हैं अगले प्रश्न पे। हमारा अगला प्रश्न, हाल ही में पुस्तिका दो इंडिया स्टोरी निम्नलिखित में से किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? आप ध्यान रखिए, दो इंडिया स्टोरी अभी हाल ही में किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा ये होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि आर के सिंह। अब यहाँ पर इसके बारे में आपको बता दूं कि हाल ही में विद्युत तथा नवीन और नवीनकरणीय ऊर्जा मंत्री श्री आर के सिंह ने ऊर्जा परिवर्तन को आकार देने वाले भारतीय पहलों पर दो इंडिया स्टोरी पुस्तिका लॉन्च किया है। ये आपको ध्यान रखना है। और इसके अनुसार दो इंडिया स्टोरी पुस्तिका में ऐसे मतलब कुछ ऐसे पहलों को मतलब पहलों का सार है जिससे ऊर्जा परिवर्तन में तेजी आई है, ये ध्यान रखना है। और यहाँ पे एक महत्वपूर्ण फैक्ट है जो कि आपसे मतलब पूछा जा सकता है। वर्तमान में भारतीय नवीनकरणीय ऊर्जा क्षमता की बात किया जाए तो ऊर्जा क्षमता के दृष्टिकोण से, नवीनकरणीय ऊर्जा क्षमता के दृष्टिकोण से पूरे विश्व में भारत की जो स्थान है ये चौथा स्थान है। ये आप ध्यान रखिएगा, भारत चौथे स्थान पर है। तो इतनी सारी जानकारी यहाँ से आपको इस प्रश्न से मिलता है। अब हम यहाँ पे बढ़ते हैं आज के इस वीडियो के प्रश्न की ओर। आज के इस वीडियो का प्रश्न कि हाल ही में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी कि एनसीबी ने किस बिहारी नेता को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? इसका आंसर क्या होगा कृपया कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। अगर आपने कल वाले वीडियो को ध्यानपूर्वक देखा होगा तो इसका आंसर आपको याद होगा, तो आप चाहें तो इसके बारे में डिटेल में भी लिख सकते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगर आप घर बैठे रहकर बिहार में आयोजित होने वाले किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी में लगे हैं तो यहाँ से आप अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं। आपको बता दूं कि अभी हाल ही में इस चैनल के माध्यम से एक ई बुक लॉन्च किया गया। आप यहाँ पर इस इमेज में देख सकते हैं। इस ई बुक की खासियत यह है कि विगत 28 वर्षों से बिहार में जितनी भी परीक्षाएं आयोजित हुई है उसके प्रश्नों को इसमें शामिल किया गया। ये हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषा में यानी कि ये बाइलिंगुअल है। आप इसे यहाँ पर देख सकते हैं, पच्चीस सौ से अधिक प्रश्नों का इसमें संग्रह किया गया है। आपको यहाँ पर बता दूं कि प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन होते हैं वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि जब आप किसी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो उस एग्जाम से संबंधित प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का अगर आपके पास ई बुक हो या फिर बुक हो तो वो आपके लिए एकदम से वरदान सिद्ध होता है, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही आपको ये बताता है कि प्रीवियस ईयर में किस प्रकार से प्रश्न पूछे गए हैं। वहां से आपको ये समझ आता है कि किस प्रकार से आपको तैयारी करना चाहिए, कहां से प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, वो सारा समझ आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही आएगा। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर मैं आपको पेड ग्रुप के बारे में बताता हूँ। अगर आप घर बैठे सड़सठवें बीपीएससी प्रारंभिक परीक्षा और बीपीएससी CDPO इन दोनों परीक्षाओं की तैयारी में लगे हैं तो यहाँ से आप अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं। ये जो ग्रुप है ये आपको बीपीएससी सहित जो भी बिहार में परीक्षाएं आयोजित होती है सभी एग्जाम के दृष्टिकोण से ये महत्वपूर्ण हो सकता है। जो भी खास करके लड़कियां और महिलाएं घर बैठे एग्जाम की तैयारी करते हैं उनके लिए ये ग्रुप बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सिद्ध हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर मैं बहुत सारी चीज़ें आपको बेहतर क्वालिटी का प्रोवाइड करा रहा हूँ। यहाँ पर आप सारी चीज़ों को देखिए, यहाँ पर आपको इस ग्रुप में क्या क्या चीज़ें मिलेगी ये आप सारी चीज़ों को देख के ही समझ पाएंगे।
तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको जो प्रोवाइड कराऊंगा ये होगा सबसे पहला हमारा टेस्ट सीरीज, जो कि बीपीएससी पैटर्न पर आधारित होगा, ये मॉडल सेट होगा। यहाँ पर आपको 50 प्रैक्टिस सेट देखने को मिलेगा और सारे के सारे प्रश्न जो इसमें होंगे वो आपको विद एक्सप्लेनेशन देखने को मिलेगा। ये बेहतर क्वालिटी का होगा, सारे के सारे प्रश्नों का एक्सप्लेनेशन आपको अच्छी क्वालिटी का देखने को मिलेगा, ये ध्यान रखिएगा। और दूसरा जो महत्वपूर्ण चीज आपको मिलेगा वो मिलेगा bihar current affairs के अलावा राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर्स, जो कि आपको एक वर्ष का करंट अफेयर्स यानी कि जनवरी 2021 से लेकर के दिसंबर 2021 तक के करंट अफेयर्स यहाँ पर आपको पेड ग्रुप में प्रोवाइड किया जाएगा। ये डेली मिलेगा, मंथली मिलेगा, साल का अंत होगा, वार्षिक अंक भी मिलेगा। तो ये सारे यहाँ पे ध्यान रखिएगा। और उसके बाद जो हमारा मेन होगा वो होगा बिहार जीके। यहाँ पर आपको संपूर्ण बिहार जीके का दो पीडीएफ मिलेगा। आपको दोबारा कहीं से भी बिहार जीके या फिर bihar current affairs पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, ये पूरी की पूरी जिम्मेवारी हमारी है। जो भी प्रश्न पूछे जाएंगे यहीं से प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। ये भी आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा दो वॉल्यूम में। और उसका जो हमारा नेक्स्ट होगा वो होगा बीपीएससी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपके बीपीएससी एग्जाम में सफलता पाने में आपकी बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेंगे। और उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट होगा वो होगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं बिहार तथा राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं का करंट अफेयर्स होगा 2020 वाला वार्षिक अंक। अगर आपको जरूरत हो तो ये भी आपको प्रोवाइड होगा, क्योंकि बीपीएससी एग्जाम में विगत 18 माह के करंट अफेयर्स से पूछे जाते हैं, तो अगर आपको इसका जरूरत हो तो ये भी आप यहाँ पे प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ पीडीएफ हैं जो कि जैसे देख सकते हैं यहाँ पे प्राचीन इतिहास का और संपूर्ण विश्व इतिहास का पीडीएफ, ये सारे और भी छोटे छोटे पीडीएफ है जो कि आपको यहाँ पे मिलेगा। तो मेनली जो हमारा होगा ये चार सेक्शन होगा, यानी कि टेस्ट सीरीज, करंट अफेयर्स, संपूर्ण बिहार जीके और बीपीएससी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ये चारों यहाँ पर आपको पेड ग्रुप के अंतर्गत प्रोवाइड किया जाएगा। तो देखिए, अगर आप इसे ज्वाइन करना चाहते हैं तो यहाँ पर जो आपको ये व्हाट्सअप नंबर दिख रहा है, इसी व्हाट्सअप नंबर पे आपको प्री ट्वेंटी वन लिख के मैसेज करना है। ध्यान रहे आपको कॉल नहीं करना है, बल्कि इस पर व्हाट्सअप पे मैसेज करना है प्री ट्वेंटी वन लिख के। यहाँ पर आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा कि यहाँ पर आपको क्या क्या चीज़ें मिलेगी, आपको कैसे पेमेंट करना है, वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको ये मैसेज करने के बाद मिल जाएगी। अब यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा, ये एक वर्ष की वैलिडिटी के साथ है, इसका जो फी है ये तीन सौ निन्यानवे रुपया है। ये तीन सौ निन्यानवे रुपये में ये सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड की जाएगी। तीन सौ निन्यानवे रुपया कोई बड़ी रकम नहीं होती। अगर आप मार्केट में देखेंगे जो बीपीएससी का टेस्ट सीरीज अवेलेबल है वो आपको हज़ार से पंद्रह सौ रुपये में आपको दस से पंद्रह टेस्ट अवेलेबल कराता है। यहाँ पर मैं आपको तीन सौ निन्यानवे में आपको यहाँ पे पचास प्रैक्टिस सेट, एक वर्ष का current affairs, Bihar GK, BPSC previous year question, ये सारे मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड करा रहा हूँ। आपको क्वालिटी के मामले में किसी भी प्रकार के कोई संदेह नहीं होना चाहिए। अगर आपसे डेमो मंगाना चाहते हैं तो व्हाट्सअप नंबर पे हमें प्री ट्वेंटी वन लिख के मैसेज कीजिए, आप डेमो का डिमांड कीजिए, आपको डेमो पीडीएफ मिल जाएगा। वहाँ पर आप देखेंगे, वो आप क्वालिटी को देख के समझ पाएंगे किस प्रकार से हम यहाँ पे आपके लिए मेहनत कर रहे हैं और किस प्रकार से कंटेंट आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। तो आप भी इसे ज्वाइन कर सकते हैं, आप अपनी तैयारी को बेहतर आयाम दे सकते हैं, अपनी तैयारी को नई दिशा दे सकते हैं। यहाँ से अगर आप हमारे मतलब इस स्टडी मटेरियल को फॉलो करते हैं तो आपसे मेरा वादा है कि इतनी सारी चीज़ों को कवर करने में आपका फोर्टी से फिफ्टी परसेंट मुझे कवर हो जाएगा, क्योंकि बीपीएससी परीक्षा में एक सौ पचास प्रश्न पूछे जाते हैं, उसमें करंट अफेयर्स का जो सेक्शन होता है वहाँ से लगभग अड़तीस प्रश्न पूछे जाते हैं। तो अड़तीस प्रश्न हो गया। बिहार जी के अगर मैं दस ही मान लूँ तो अड़तीस दस कितना हो गया, फोर्टी एट, अड़तालीस हो गया। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि पिछले वर्ष जो छियासठवीं बीपीएससी आयोजित हुआ था तो वहाँ पे हमारे टेस्ट सीरीज से छब्बीस प्रश्न आए थे, छब्बीस से सत्ताईस प्रश्न हमारे टेस्ट सीरीज से आए थे। समझिए इतने सारे यहाँ से मतलब प्रश्न हमारे स्टेट से पूछे गए हैं। तो आप भी यहाँ पर हमारे पे भरोसा करके इसको ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों आप भी इसे ज्वाइन कीजिए, बहुत सारे मेंबर ऑलरेडी इसे ज्वाइन कर चुके हैं। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो कैसा लगा कृपया कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए धन्यवाद, जय हिंद।